मधुपुर का सियासी संग्राम अपने चरम सीमा पर है। राजनीतिक मुद्दे और सियासी संग्राम को लेकर मधुपुर अपने चरम सीमा पर है।
भाई पोलाराइजेशन कौन करवा रहा है?
कहीं ना कहीं जो
Jharkhand मुक्ति मोर्चा कर रही है, यूपीए कर रही है।
जेन्युइन मुद्दा है, लोगों की समस्याएं हैं, वो कहीं ना कहीं गौण होता दिख रहा है और चुनाव जो है कहीं ना कहीं हिंदू मुस्लिम को लेकर चुनाव लड़ा जा रहा है।
भाई हाजी हुसैन अंसारी जी की बात बोलने के बाद आप किसी हिंदू को क्यों नहीं चुनाव लड़ाए? आप Jharkhand मुक्ति मोर्चा आज तक मुसलमान को यहाँ चुनाव क्यों लड़ा?
इस वक्त हमारे साथ गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे हैं, उन्हीं से जुड़ते हैं और पूछते हैं कि आखिर इस बार का चुनाव किस मुद्दे को लड़ा जा रहा है।
अब जब बार बार जब यहाँ 2,50,000 हिंदू और 60,000 वोटर आप मुस्लिम वोटर को आप टिकट यहाँ पर देते हो, पोलाराइजेशन तो जेएमएम करवा रही है यहाँ पे।
सर, लगातार में आपका स्वागत है।
हिंदू मुस्लिम तो जेएमएम करवा रही है। जेएमएम के लोग हाजी साहब के जीतने के बाद जेएमएम के लोगों ने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया।
बताइए सर, मधुपुर का जो उपचुनाव होने जा रहा है, दरअसल जो बेसिक चीजें हैं, लोगों की
हाजी हुसैन साहब के जीतने के बाद यहाँ पर जेएमएम के लोगों ने जो है सो मिश्रा की हत्या की, गलालत की हत्या करने का काम किया।
ये इंटरव्यू हो जाने दीजिए, ये इंटरव्यू हो जाने दीजिए।
तो यहाँ हिंदू
सर बताया जाए, मधुपुर का जो विधानसभा का उपचुनाव होने जा रहा है, लोगों की समस्याएं गौण होती जा रही हैं। लगता है कि India पाकिस्तान का मैच हो रहा है, हिंदू मुस्लिम किया जा रहा है, क्या लगता है सर?
कौन कर रहा है, कौन कर रहा है? अभी आपने सुना हमारे विधायक को कि 14 महीने से वो खुद मुख्यमंत्री हैं, मुख्यमंत्री यहाँ खुद मौजूद है ना, तो बताएंगे ना कि मधुपुर के लिए उन्होंने एक काम कर दिया। उनके पास कोई मुद्दे हैं क्या? मंत्री थे हाजी हुसैन साहब, मंत्री थे और खुद मुख्यमंत्री यहाँ बैठे हुए। उन्होंने पिछले 3 दिन में आपने पूछा कि आपने क्या विकास किया यहाँ मधुपुर में, जिस मुद्दे के लिए आप मुझसे पूछने की बात कर रहे हैं? और आप मेरे साथ चलिए, मैं अभी गाड़ी बैठाता हूँ, मैं बताता हूँ कि आपको मैंने क्या विकास किया है। यहाँ सेंट्रल स्कूल आपको दिखाई देगा, यहाँ आपको पॉलिटेक्निक कॉलेज दिखाई देगा, यहाँ मॉडल कॉलेज बनता हुआ दिखाई देगा, यहाँ रेलवे का फ्लाईओवर दिखाई देगा, यहाँ नेशनल हाईवे जो है दिखाई देगा, आपको रेलवे के ऊपर ओवरब्रिज बनता हुआ दिखाई देगा जगह जगह पर। आपको यहाँ से जो है मैं दिखाऊंगा कि मधुपुर में ऐसा हुआ है कि यहाँ से दिल्ली के लिए ट्रेन चल रही है, यहाँ से जसीडीह के चेन्नई के लिए ट्रेन चल रही है, यहाँ के लिए और भी कई एक जगह के लिए जो है हमने यहाँ ट्रेन प्रपोज किया हुआ है। गोवा के लिए यहाँ से ट्रेन चलेगी, पुणे के लिए यहाँ से ट्रेन चलेगी। जिस मधुपुर में जो है कुछ नहीं था, यहाँ बाईपास का काम चल रहा है। गिरिडीह का लाइन जो है 150 साल पहले बना हुआ था, यहाँ बाईपास का काम चल रहा है। आप स्टेशन पर चलिए, स्टेशन आपको खूबसूरत साफ सुथरा दिखाई देगा, स्टेशन पर आपको एस्केलेटर दिखता हुआ दिखाई देगा। आप अगल बगल के मदनकट्टा स्टेशन पर चले जाइए, शंकरपुर स्टेशन पर चले जाइए, देवघर में एम्स आपको दिखाई देगा। मधुपुर से 20 किलोमीटर दूर जो है, जब मैं यहाँ आया था चुनाव लड़ने के लिए तो देवघर की दूरी जो है वो 60 किलोमीटर थी, अब देवघर की दूरी जो है 30 किलोमीटर है। कम से कम नहीं भी कुछ तो मैंने 15 पुल आप बनाए होंगे, आप किसी से जाके पूछिए। तो विकास के बारे में कौन बात करेगा? मैंने विकास किया है, भारतीय जनता पार्टी ने विकास किया है, मोदी जी ने विकास किया है, रघुवर दास जी के नेतृत्व में विकास हुआ है। तो जब उसके पास कोई मुद्दे, एक चीज़ वो बता देना कि मैंने ये बना दिया है, तो जब उनके पास विकास के मुद्दे नहीं तो आप हमसे क्यों पूछ रहे हैं? और जब वो भारत पाकिस्तान की बात करेंगे, जब वो पोलराइजेशन की बात करेंगे, तो हमारे पास तो है ना कि हम भी वही बात करेंगे। ईंट का जवाब हम पत्थर से देने वाले हैं और भारतीय जनता पार्टी के एक एक कार्यकर्ता जो है उसका जवाब देंगे।
अच्छा, ये बताइए, राज परिवार जी का टिकट काट दिया गया, गंगा नारायण को बीजेपी से लड़ाया जा रहा है, चुनाव में कहीं राज परिवार दिख नहीं रहे हैं।
राज पालीवाल जी का टिकट किसने काट दिया? सीपीएम एक ऐसी पार्टी होती है जो एक बार लोगों को एमएलए बनाती है, दूसरी बार कहती है कि एमएलए बनाएंगे या नहीं बनाएंगे। काडर बेस्ड पार्टी है। सीताराम येचुरी साहब जनरल सेक्रेटरी थे सीपीएम के, आज भी जनरल सेक्रेटरी हैं। आपको जानकारी दे दूं कि राज्यसभा में दूसरी बार उनको मौका नहीं दिया गया। ज्योति बाबू को देश ने प्रधानमंत्री के लिए ऑफर किया, सोनिया जी ने, आपको ध्यान हो 96 में देवेगौड़ा के पहले, लेकिन सीपीएम के पॉलिट ब्यूरो ने कहा कि हम आपको नहीं बनाएंगे। तो इसीलिए यहां किसका दावा है? आज मैं सांसद हूं, हो सकता है कि कल को मुझे भी टिकट नहीं मिले, मुझे पार्टी कोई दूसरे काम के लिए लगाया, उनको तो पार्टी का उपाध्यक्ष बनाया है। आप लोग कैसे कहते हैं कि ये काट दिया, राज पालीवाल जी का टिकट काट दिया? पार्टी को जो भी उचित लगा पार्टी ने वो निर्णय किया। और ये काडर बेस्ड पार्टी में हमेशा ऐसा होता है। यहां मैं आपको बताऊं कि एक जगह है यहां जहां से कि अभी अमित यादव एमएलए हैं, वहां से एमएलए हुआ करते थे हमारे बीजेपी के, वो अब साधु सन्यासी बन गए और उन्होंने खुद ही कहा कि हम छोड़ देते हैं, अब यहां से जो है चितरंजन यादव एमएलए होंगे। ऐसा भी उदाहरण है। तो ये भारतीय जनता पार्टी है, इसमें कई एक लोग हैं जो चुनाव ही नहीं लड़ते। मैं जिसके कारण राजनीति में आया, जो मेरे गुरु हैं गोविंदाचार्य जी, उन्होंने कभी एक्टिव पॉलिटिक्स ही नहीं की। कुशाभाऊ ठाकरे जी थे, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने, कभी वो राज्यसभा के भी सदस्य नहीं हुए। तो ये पार्टी, नाना जी देशमुख इतने बड़े थे संगठन मंत्री, 60 साल की उम्र में उन्होंने कहा कि अब मैं राजनीति से संन्यास लेता हूं। कई एक चीजें हैं। विश्व हिंदू परिषद के गिरिराज किशोर जी थे, हमारे यहाँ संगठन मंत्री थे, वापस वो विश्व हिंदू परिषद में लौट गए। राम माधव जी जनरल सेक्रेटरी थे, वो वापस संघ में लौट गए। ये अभी की घटना है। तो इसलिए Bharatiya Janata party cadre based party है, इसमें किसी का न टिकट कटा है, उनको हमने सम्मान दिया। वो भारतीय जनता पार्टी के उपाध्यक्ष हैं। उनके यहाँ क्या है कि उनके घर में कोई समस्या चल रही है, पहले से उनके परिवार में कोई बीमार चल रहा है, पहले भी वो दिल्ली में थे और हो सकता है कि आज भी शायद उसी में वो व्यस्त हो।
क्या लगता है सर, कितने वोट से अप्रॉक्स लीड कर पाएंगे?
ये चुनाव एक तरफा है और ये चुनाव भारतीय जनता पार्टी कम से कम 50,000 वोट से जीते।
सर क्या लगता है, मतलब पॉसिबिलिटी है या फिर?
नहीं, मेरा कैलकुलेशन है और मेरा कैलकुलेशन आज तक गलत नहीं हुआ है। 2 तारीख को हम और आप दोबारा बातचीत करें।
जी बिल्कुल। तो देखा आपने कि ये थे निशिकांत दुबे, जिनका कहना है कि 2 मई को 50,000 मतों से बीजेपी की जीत होने जा रही है। देवघर के मधुपुर से लगातार .in के लिए मैं जीतन कुमार।
news अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे lagatar.in के साथ।